मैं तू रूची रूची भोग का उसमें से एक है आर्ती जी का फिडविग यही था कि उनके यहां पर माता कामख्या का बेनर आने से जो प्रभाव पड़ा है वो एक हकीकत एक तरह से जो बोलते हैं कि कहीं कुछ सक्तिया है वो सक्तिया सच में है यह इस बात का लुग हो सब कुछ है और उनके भाई का इतन खतरनाक एक्सिडेंट हो गया कि साइद बचना ना मुस्किन था और जैसे ही उनको बालूम पड़ा के एक्सिडेंट हुआ है और माता कामख्या के आगे उन्होंने प्रात्ना करी कि मेरे भाई को कुछ नहीं होना ची हकीकत में यह उनके भाई का बाल भी बाका नहीं हुआ यह माता कामख्या का चमतकार इसलिए सभी से केती हूँ सभी अपने घर में माता कामख्या को बुलाए उचीत इस्थान दे और एक अद्बुस अती है यह मेरा का बहुत अनुब हो गए कुछ मिले ना मिले लेकिन मन की शांती मिलती है और बहुत चमतकार करती है माता कामख अपने गल में उचीत स्थान देजिए सभी गुरु जन्यों को कोटी कोटी प्रणाम धन्यवाद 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 मेरी माता कामट्या जो हम महिलाओं को इस काफिल समझा कि हम लोग आपकी सेवां में लेजिए धन्यवाद